सब्सक्राइब टो यूट्यूब चानल और प्रेस बेल आइकन टिकेट लेटिस अपडेट्स जीवन में कभी भी गलत काम नहीं किया है इसके कर्म काफी अच्छे रहे हैं तब यम्राज खुस होकर हाथी से कहने लगे कि हम तुम पर प्रशन है क्योंकि तुमने अपने जीवन में हमीशा सत कर्म ही की है इसलिए मैं तुम्हें वापस प्रित्मी लोग पर भीजना चाहता हूं हाथी ने यम्राज से कहा कि हे प्रभू यदि आप हमारे उपर प्रशन हैं तो हमें यह वर दीजिए कि इनसान हमारे उपर कभी भी सासन ना कर सके यह सुनकर यम्राज काफ़े आश्यर चकित हो गए उन्होंने हाथी से कहा कि हे गजराज मनुस्य तो काफी बुद्ध ऐसा हम यह व्य स्याँर होते हैं यम्राज ने हाथी से कहा कि ठीक यहारी पात सहीं निकली तो तुम जैसा को कि हम वैसा ही करेंगे और यहारी पात ज्जूत ही निकली तो जैसा हम कहेंगे तुम्हें वैसा ही करना होगा हाती ने कहा कि हमें मनझूर है तब यम्राज ने यम्दूथ से जाओ और इसकी मालिक को यम्लोग लेकर आओ चार दूथ उस हाती की मालिक के लेने के और नीचे देखा तो जमीन ही गायब थी तब हरीलाल ने यम्दूतों से पूछा कि हमें कहा लेकर जा रहे हो तब यम्दूत ने कहा कि हम आपको यम्लोक यम्राज के पास लेकर जा रहे हैं तब हरीलाल ने कहा कि यम्लोक तो लोग मृत्य की बाद जाते हैं मैं तो जिंदा ह इनसान की जरूरत है इसलिए हम तुम्हें यम्लोग लेकर जा रहे हैं हरी लाल काफी हुसियार था और इसने काफी देड़ तक सोचा कि उसके दिमाग में अचानक एक आड़ी आया उसने चारपाई पर ही बगल में कागज और कलम थे उसके कागज कलक उठाया और एक साधी का कागज पर उसने लिखा कि यम्राज इस मनुस्य को अपना सिंहासन सौब देना यह मेरा आदिस है और उसने भगवान बिश्णू का हास्ता चर्वी कर दिया यम्दूत हरी लाल को लेकर यम्लोग पहुंचे वहां यम्राज हरी लाल को देकर काफी खुज हुए हरी लाल ने यम्राज को वह कागज थमा दिये जिसे पढ़कर यम्राज अपने सिंहासन से उठ खड़े हुए और हरी लाल को यम्लोग का राजा बना दिया हरी लाल का हाथी उसके उस्यारे देख काफी अश्र चकित हुआ तब यम्लोग पर हरी लाल का सासन हो गया हरी लाल ने चित्रगुत को आदेश दिया कि जो भी लोग नर्क लोग में है उन्हें स्वर्ग लोग में भेज दिया जाए और नर्क लोग का द्वार हमेशा के लिए बंद कर दिया जाए अब जो भी लोग मरने लगे उस सभी की पास पहुंच गई कि आखिर यम्लोग का संतुलंग क्यों बिगड़ रहा है सभी लोग स्वर्ग जा रही है यह सोचकर भगवान विश्णु यम्लोग पहुंच के और दीखा कि यम्लोग की द्वार पर यम्राज बैठे वे थे यह देखकर भगवान विश्णु ने यम्र यह देखकर भगवान विश्णु हसनी लगे और यम्राज से घहा कि तुमने किसी जिंदा मनश्य कोHeast कोμεने बुला लिया है क्या तब यम्राज ने कहा कि हाँ प्रभु मैंने जिंदा मनश्य को धर्दी से यम्लोग में बुलाया है तब भगवान विश्णु यम्राज की स समझ बुला सकूं इसलिए मैंने यह सब कुछ किया हरी लाल की बात सुनकर भगवान बिश्णू बहुत प्रिशन हुए यम्राज ने हाती से कहा कि हे गजराज आप जीत गए और मैं हार गया उसके बाद यम्राज ने हरी लाल को वापस प्रित्वी लोग पर भेज दिया और